हाय दोस्तों, नमस्ते। आप देख रहे हैं OrignalReena. और जैसे कि आज मैं अपनी छोटी बेटी को लेकर आई हूँ ज्वेलर्स के शॉप। बहुत दिनों से उसने डिमांड कर रखा था, मम्मी मेरा कान छिदवा दो। बहुत दिनों से, मतलब एक साल हो गया था, एक साल से बोली थी कान छिदवा दो, मुझे कान का पहनना है। पर मुझे डर लगता था वो छोटी है, उसे दर्द होगा तो मुझे ही परेशान करेगी, इसीलिए मैं नहीं छिदवा रही थी। पर फिर भी आज bhaidooj का दिन था, इसने फिर मुझे याद दिलाया तो मैं इसे लेकर आ गई। इसके पापा भी घर पे थे, हम दोनों लेकर आए इसे कान छिदवाने के लिए। तो पहले ज्वेलर्स ने मुझे रेड पेन दिया और बोला कि आप मार्क कर दो, तो मैं बहुत डर डर के मार्क की। और ये मेरी बेटी बहुत ब्रेव है, बिल्कुल भी नहीं रोई। मैं हाथ पकड़ी थी, मेरा हाथ भी इसने छुड़वा दिया और ख़ुद ही मतलब अपना पेन बेचारी खुद ही फील करी। मुझे भी थोड़ा फील होता है, मेरे बच्चों को तो इंजेक्शन लगता हुआ भी मैं नहीं देख सकती हूँ। पर मैं साइड में फेस कर ली थी, फिर मैं देखने लग गई कि सही से हुआ है कि नहीं। और बहुत अच्छी तरह से इस, इस भैया ने इसके कान को छेदा और फिर बोला भी, बहुत शाबाश दी दी, बोला कि ये बहुत ब्रेव गर्ल है। आ, मतलब रोई भी नहीं। और उसके पापा को तो देखा नहीं जाता, वो शॉप से बाहर चले गए थे। <laughs> और जब कान छेद गया तो फिर अंदर आ गए और फिर पैसे देने लग गए और हमारा बिल दे दिया उसने। उसके बाद फिर हम अपनी बेटी को लेके शॉप से निकल रहे थे तो शॉप वाले से थोड़ी बातें करने लगे। शॉप वाला फिर ज़बरदस्ती मुझे फिर मीठा पकड़ाने लग गया। मैं बोली नहीं भैया, मैं मीठा मत दो मुझे, बहुत मेरे घर में मीठा, और किसी और को दे देना। पर नहीं माना, पर कैलेंडर और मीठा दोनों ही उसने <laughs> मेरे हाथ में दिया। मैं किसी को जल्दी ना नहीं बोल सकती, आखिर ये मीठा आने के बाद अब घर पे कोई खाए भी नहीं, मैं तो क्या बोलूँ। फिर कोई नहीं, मैं उसके मन रखने के लिए मैंने मीठा ले लिया। और उसके बाद फिर ये मैं हम शॉप से निकले और हमारे ये आ, मेन रोड का है सीन, हमारे गली से बाहर ये पूरा यहाँ से लंबा हमारे गली तक ये पूरा मेन रोड है हमारे घर के बाहर। सभी चीज़ें की दुकान है, कपड़े हैं, मतलब कुछ भी ऐसा नहीं है कि नहीं मिलता होगा। और ये दिल्ली का गांव है तो क्या हुआ, पर मतलब दिल्ली के छोटे-छोटे गांव भी हमारे छोटे शहरों से <laughs> कुछ ज़्यादा बड़े नहीं हैं। जैसे हमारे शहर है छोटे, तो यहाँ का गांव भी उससे ज़्यादा ही बड़ा-बड़ा है। तो हर चीज़ की दुकानें हैं, पर इससे अच्छी शॉपिंग करनी होती है तो हम दूसरे बड़े एरिया में, उत्तम नगर हो गया और द्वारका मोड़ हो गया और नजफगढ़ साइड में मेन मार्केट है, हम वहाँ चले जाते हैं कुछ अच्छी शॉपिंग करनी होती है तो। तो हम अपनी बेटी को लेकर जा रहे हैं, ये मेरे घर का एरिया है, मैं बोली चलो दिखा देती हूँ। <laughs> पर ये एरिया थोड़ा हर जगह तो वो पॉल्यूशन गंदगी दिल्ली में तो है ही है ही है, तो क्या करें, जहाँ भीड़ होगी वहाँ तो गंदगी होगी ही होगी। और दिल्ली सरकार तो बहुत कुछ कर रही है, पर फिर भी दिल्ली के लोग हैं ही दिल वाले। <laughs> और गंदगी भी फैलाने में बहुत दिल वाले हैं। तो मेरी बेटी पर बहुत खुश है, वो जा रही है खुशी खुशी पर पता नहीं घर पे जाकर क्या होगा। मैं तो टेंशन में हूँ कहीं मुझे दो तीन दिन तक परेशान ना करे। तो बस परेशान ना करे, ये सोच कर मैं आ ही रही हूँ रास्ते में। और अपनी बेटी को समझाते अरे बेटा ठीक है तो अभी पेन तो नहीं हो रहा। घर आते ही सबसे पहले मैंने उसके लिए हल्दी और ये सरसों तेल डालकर ज्वेलर्स ने मुझे बोला था जाते ही लगा दीजिएगा तो वो मैं लगा रही हूँ इसे। तो मेरी बेटी खुश तो मैं भी खुश, बस तीन दिन तक उसकी केयर करूँगी और मैं सोच रखी हूँ ज़्यादा पेन होगा तो फिर उसे मैं पेन वाला दवा रखती हूँ मैं हमेशा बच्चों के लिए तो वो दे दूँगी। तो ये कंप्लीट हो गया मेरा एक, मेरी बेटी का wish मैंने पूरा कर दिया। और प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और मैंने वीडियो में बस ओरिजिनल चीज़ें ही होती है और जो कुछ है मैं वही, जो हुआ है जिस हाल में मैं वही शूट करती हूँ, स्पेशल कुछ तैयारी नहीं करती हूँ। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और मुझे बहुत प्यार दीजिए।